जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, ज्येष्ठ माह के शुक्ल पक्ष की ekadashi को निर्जला एकादशी कहते हैं। इस व्रत को भीम ने शुरू किया था अपने गुरु व्यास जी के कहने पर, इसीलिए इसे भीमसेनी व पांडव ekadashi के नाम से भी जानते हैं। दोस्तों, निर्जला मतलब बिना जल व आहार के दिन भर का उपवास। निर्जला एकादशी बाकी ekadashi से सबसे कठिन मानी जाती है, क्योंकि दसवीं की रात 12 बजे से लेकर ekadashi के अगले दिन द्वादशी तिथि को सूर्योदय तक जल और भोजन का त्याग करना होता है। आपको बता दें कि निर्जला एकादशी का व्रत करने से साल भर की 24 एकादशियों का फल मिलता है। जो लोग साल भर की ekadashi का व्रत ना कर सकें, वे सिर्फ अगर निर्जला एकादशी का उपवास करते हैं तो उन्हें पूरे साल की 24 एकादशियों का फल प्राप्त हो जाता है। दोस्तों, इस निर्जला एकादशी का व्रत करने से व्यक्ति को सभी तीर्थों में स्नान का फल मिलता है और मोक्ष की प्राप्ति होती है और व्यक्ति को दीर्घायु होने का आशीर्वाद भी मिलता है। साथ ही साथ उसकी समस्त मनोकामनाएं भी निर्जला एकादशी के व्रत के प्रताप से पूरी हो जाती हैं। तो चलिए जान लेते हैं कि साल 2024 में निर्जला एकादशी का व्रत कब किया जाएगा। दोस्तों, इस बार ekadashi तिथि की शुरुआत 17 जून 2024 की प्रातःकाल चार बजकर तैंतालीस मिनट पर हो जाएगी और ekadashi तिथि की समाप्ति 18 जून 2024 की प्रातःकाल छः बजकर चौबीस मिनट पर होगी। तो इस बार निर्जला एकादशी का व्रत 18 जून 2024 दिन मंगलवार को रखा जाएगा और व्रत पारण करने का शुभ समय 19 जून को सुबह पाँच बजकर चौवन मिनट से लेकर सुबह सात बजकर अट्ठाईस मिनट तक रहेगा और पारण वाले दिन द्वादशी समाप्त होने का समय 19 जून को सुबह सात बजकर अट्ठाईस मिनट पर रहेगा। दोस्तों, व्रती को निर्जला एकादशी के दिन प्रातःकाल सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि करना चाहिए। इसके बाद सूर्य नारायण को जल अर्पित करें और फिर भगवान विष्णु जी की पूजा की तैयारी करें। इस दिन हो सके तो स्वयं पीले वस्त्र धारण करें और भगवान विष्णु जी को भी पीले रंग के वस्त्र अर्पित कराएं। आप भगवान विष्णु जी की प्रतिमा एक लकड़ी की चौकी पर पीले रंग का वस्त्र बिछाकर उसके ऊपर स्थापित करें। फिर विष्णु जी की विधिवत पूजा करें। उन्हें जल, पीले फूल, माला आदि चढ़ाएं, धूप दीप जलाएं, फल पंचामृत का भोग लगाएं। साथ ही विष्णु जी को तुलसी दल अवश्य चढ़ाएं, क्योंकि विष्णु जी को तुलसी अत्यधिक प्रिय है।
अब आप निर्जला एकादशी की व्रत कथा पढ़ें। इसके बाद वहीं बैठकर एक माला ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः की करें। अब आप विष्णु जी की आरती करके विधिवत पूजा को संपन्न करें। दोस्तों, निर्जला एकादशी के दिन हो सके तो रात्रि जागरण करें या विष्णु मंदिर जाकर भजन कीर्तन करें। इससे भी आपको पुण्य फल की प्राप्ति होती है। दोस्तों, निर्जला एकादशी के दिन दान का विशेष महत्व है। इस दिन जल से भरा हुआ घड़ा दान करना विशेष फलदायी होता है। इस दिन जरूरतमंदों को आप अन्न, वस्त्र, धन, जूता, छाता, दवा, पंखा या गर्मी में ठंडक पहुंचाने वाली चीज़ों का दान करेंगे तो आपको बहुत ही शुभ फल की प्राप्ति होगी। दोस्तों, अब बात करते हैं एकादशी के व्रत पारण की। कि एकादशी के व्रत का पारण कब और कैसे करना चाहिए। दोस्तों, एकादशी का व्रत का पारण हमेशा एकादशी के अगले दिन यानी द्वादशी तिथि में शुभ मुहूर्त में ही करना चाहिए। आप इस दिन सुबह स्नान करके भगवान विष्णु जी की विधिवत पूजा अर्चना करें। इसके बाद जल के साथ तुलसी के पत्तों के साथ पूजा करने के बाद आप जल के साथ तुलसी के पत्तों से निर्जला एकादशी के व्रत का पारण करें। ध्यान रहे कि तुलसी के पत्ते आपको दांतों से नहीं चबाने हैं, बल्कि पानी की मदद से उसे निगलना चाहिए। आप निर्जला एकादशी के व्रत का पारण तुलसी व जल के साथ कर सकते हैं या फिर फलों के जूस या नींबू पानी से भी कर सकते हैं, या आपने जो भी फल भगवान विष्णु जी की पूजा में चढ़ाया है आप उस फल को खाकर भी अपने व्रत का पारण कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।